हेलो दोस्तों, उत्राखंड की पार्ट शाला में आपका श्वागत है यह है उत्राखंड भूहोल टेस्ट आठ उत्राखंड राज्य के दर्रे यहां हम देखेंगे दर्टों से संबंदित प्रस्ण तो चलिए शुरू करते हैं उत्राखंड भोल, टेस्ट, संख्याठ, उत्राखंड राज्य के दर्रे हमारा आज का पहला प्रस्ण है निम्न रिखित मैंसे एक गिरिद्वार है तो प्रयुक्त सब्द नहीं है हिमारा मैं इसे द्वारों को ही दर्रे कहा जाता है उन्हें ही गिरिद्वार कहा जाता है तो कौन सा वो सब्द इन मैंसे ऐसा है जो गिरिद्वारों के लिए प्रयुक्त नहीं होता है तो यहां पर हम देखें तो ला सब्द का प्रयुग दर्रों के लिए ही उत्राखंड में किया जाता है जैसे हम कहते हैं जेंती ला मुलिंग ला तो ला सब्द का प्रियोग हम दर्रों के लिए ही करते हैं दर्रा सब्द भी दर्रे के लिए ही गिरिदबार भी हम दर्रे को ही कहते हैं साथ में धुरा भी दर्रों को ही कहा जाता है, एक मातर सब्द यहां पर है बरम, बरम सब्द का परियोग दर्रों के लिए नहीं किया जाता है ठीक, जबकि इससे जुड़ावा एक सब्द है बमक, बमक सब्द का परियोग किया जाता है हिमानियों के लिए या गलेसियरों के लिए अगला प्रस्ण है दार्मा दर्रा किस दिले में इस्तित है एक दर्रा है दार्मा दर्रा दर्रे वो हैं जो घाटियों को पार करने के काम आते हैं दो प्रोश रिंख्राओं के बीच की घाटियां होती हैं जो परवतों को पार करने में सायता प्राप्त करवाते हैं या गरिमि इस प्रस्ण को देखें, तो दार्मा दर्रा इस्तित है पिथोरागर जिले में, पिथोरागर जिले में ही दार्मा घाटी है, और दार्मा घाटी में ही दार्मा दर्रा इस्तित है, दार्मा दर्रा यहां पर चीन तिबत से पिथोरागर को जोडता है, इस दर्रे का सह दर्रा ह तो इसे पूरूर रूप से कहा जाता है दार्मा नवी धुरा दर्रा अगर दो दर्रे आपस में connect होते हैं तो उनका नाम इसी तरह से लिया जाता है अगला प्रस्न है निम्लिकित में से कौन सा दर्रा उतरकासी एवं तिबत के मज्य इस्तित नहीं है इन चार दर्रों में से नेलांग, स्रिंग कंट, सांग चोकला और मुलिंगला ये सभी के सभी दर्रे उतरकासी में ही है लेकिन इम्लिकित से एक ऐसा है जो तिबत से नहीं लगता है इसका सही आंसर हो जाएगा स्रिंग कंट दर्रा स्रिंग कंट दर्रा तिबत से न लगकर उतरकासी से हिमाचल प तिबत से लगने वाले अगर अन्य दर्री हम देखें उतरकासी के तो वो है ठांगला, साथ में सांग चोकला, साथ में जेलू खगा, एक है जेलू खगा, ये भी तिबत से लगता है उतरकासी का और साथ में एक और दर्रा है वो है बालचा धुरा, बालचा धुरा भी यहीं तिबत से लगता है अगला प्रस्न है निम्ड कित में से कौन सा दर्रा पिथोरागर से सम्मंदित नहीं है ऐसा दर्रा जो पिथोरागर में इस तित नहीं है तो इन चार दर्रों में से अगर हम देखें तो जैतिला पिथोरागर में है जैतिला एक दर्रा है पिथोरागर का सा इसंगे, दर्रा उत्तर कासी का प्रसिद्ध दर्रा है, ठागला जो चीन टिवत की सीमा पर है। अगला प्रस्ण है निम्डखित में से कौन सा दर्रा चमोरी एवं बागेश्वर के मज्य इस्तित है ऐसा कौन सा दर्रा यहाँ पर है जो चमोरी और बागेश्वर के मज्य इस्तित है तो यह ऐसी तरह को अगर हम देखें तो सुन्दर ढूंगा बारा होती टोपी दुरा और ट्रेल पास मैंसे सुंदर ढूंगा वो दर्रा है जो चमोरी और बागेश्वर के बीच इस्तित है अगर हम 12 होती की बात करें तो ये 12 होती दर्रा चमोरी एवं पिथोरागर के बीच इस्तित है अरागि ये चीन तिवत व्यापार का प्रमुक केंद्र भी हुआ करता था पर जिठोरागर एवं बागेश्वर के बीच इस्तित है ट्रेल पास ठीक है आगे बढ़ते हैं निमलखित मैंसे कौन सा दर्रा चमोली तिबत के मद्यः इस्तित नहीं है ऐसा दर्रा जो चमोरी और तिबत के मद्ययन नई इस्तित है अर्थात अंधरास्टियन नहीं है आलिंदी दर्रा ऐसा दर्रा है जो उतरकासी में है और चमोली से रास्ता बनाता जरूर है लेकिन ये तिबभ से सीमा नहीं बनाता है या तिबभ से रास्ता नहीं बनाता है ये दर्रा है उतरकासी में इस्तित और चमोरी से कनेक्ट करता है उतरकासी को अगला प्रस्ण है सेला एवं कल गंगा धुरा दर्रा किस दिले में इस्तित है ये एक छेत्रे दर्रे हैं और ये दर्रे इस्तित है ये पितोरागर जिले के दर्रे है पितोरागर में अन्य ऐसे छोटे मोटे दर्रे बहुत सारे हैं जैसे नामापास, लुवाधुरा, सिनला ये सब पितोरागर के मज्य ही इस्तित हैं अगला प्रस्ण है निम्ली लिखित मैंसे कौन सा एक दर्रा चमोली एवं पितोरागर के मज्य इस्तित नहीं है जबकि मार्च योग की बात करें तो ये भी चमोली के साथ पितोरागर के बेच इस्तित है धुमदर कंडी जल्प, धुमदर कंडी दर्रा, ये धुमदर कंडी जो दर्रा है ये उतरकासी के भीतरी भागों में इस्तित है जबकि एक अन्य दर्रा जो चमोरी और पिथोरागर के बीच है वो है लाटू धुरा तो चार दर्रे चमोरी से पिथोरागर के बीच है वो हैं बारा होती, मार्च योग, टोपी धुरा और लाटू धुरा जबकि धुमधर कंडी दर्रा उतरकासी जनपत के अंतरगत आता है अगरा प्रस्न है बागिस्वर एवं पिथोरागड के मध्या इस्तित दर्रा कौन सा है अभी अभी हमने कहा था कि ट्रेल पास ऐसा दर्रा है जो बागिस्वर और पिथोरागड के मध्या इस्तित है जबकि अगर हम बात करें सिनला की तो यहाँ पर जो दर्रा है सिनला यह सिनला दर्रा पिथोरागड की मध्य में इस्तित है पिथोरागड की दो घाटियां जिने हम कहते हैं दार्मा घाटी और इसके साथ-साथ दूसरी घाटी जो काली गंगा के तर्ट पर है पावत और पित्वरागर की सित्रों को कनेक्ट करता है अगला प्रस्न है केलास मानसरोवर यात्रा किस दर्ले से उकर गुजरती है पवित्र यात्रा अंतरास्ट्य यात्रा मानी जाती है केलास मानसरोवर एक धार्मिक छेत्र है जो तिबबत में इस्तित है और यात्रा यहां से होती है इस यात्रा में एक दर्रे का प्रियोग किया जाता है इस यात्रा मार्ग में उत्रा खंड का वो दर्रा है डिपलेक दर्रा जहां से काली नदी का उद्गम छेत्र है इसी दर्रे का फ्रयोग किया जाता है केलास मानसरोवर यात्रा में यहाँ पर जो अन्य दर्रे हैं दार्मा यह दर्रा पितोरागण में इस्तित है तिबत से लगता है मानसा लंपिया यह भी एक दर्रा है इसके साथ दूसरा जो दर्रा है वो है लंपिया सह दर्रा तो मांसा लंपिया दर्रा भी चीन तिपत से लगता है ठिक उटा जयनतिया दर्रा भी चीन तिपत से लगता है और ये पिथोरा गड़ में स्थित है सभी के सभी दर्रे पितोरा गड़के हैं कि अबर लिपुलेक दर्रा वो है जिससे केलास मांसरो वर्यात्रा गुजरती है अगरा प्रस्ण देखें तो राजय का सबसे उचा दर्रा कौन सा है जब कि बात करें अज्य दर्रों की तो लिपुलेक पितोरा गड़ में इस्तित है निलांग पितोरा गड़ में इस्तित है किंगरी बिंगरी भी पितोरा गड़ में इस्तित है जबकि थांगला दर्रा उतरकासी में इस्तित है निलांग दर्रा उतरकासी में इस्तित है निलां असमेलित है। किंगरी बिंगरी पितहुरागड़ ये बिलकुल सही है ये कई जगा गलत भी दिया हुआ है किताबों में लेकिन किंगरी बिंगरी दर्रापितहुरागड़ में ही है। जैतिला दर्री और ये मांसिया लंपिया उटा जैंतिया और ग्यानमा दर्री के पास इस्तित है माना डूरिला चमोरी ये भी बिलकुल सही है जबकि बोरासु दर्रा पिथोरा गड़ ये गलत है बोरासु दर्रा एक दर्रा है उतरकासी का उतरकासी के भीतिरी चित्रों में एक दर्रा है बोरासु दर्रा जो हिमाथर प्रदेश से लगता है तो उतरकासी का दर्रा है बोरासु जबकि बाली पास उतरकासी में है बिल्कुल सही है तो इनमें सही आंसर हो जाएगा बोरासु दर्रा बो रासु दर्रा पिथोरा गर्ण होकर उत्रकासी में इस्तित है जब एक इंग्री बिंग्री पिथोरा गर्ण सही है माना डूंग्रिला चमोरी सही है अगला प्रस्ण है जेलू खगा दर्रा किस दिले में इस्तित है एक दर्रा है जेलू खगा दर्रा ठीक यह अंतरास्टे दर्रा हो जाता है जबकि यहां एक अन्य दर्रा है लम्खगा यह उतरकासी के भीतरी चित्रों में है और हिमाचर प्रदेश से लगता है लम्खगा तो उतरकासी के दर्रों में प्रसिद्ध हैं उतरकासी के दर्रों की बात करें तो थांगला मुलिंगल नेलांग, सांग चोकला, जेलू खगा, बालचा, धुरा, यह अंतरास्चे दर्ली यहाँ पर हैं जबकि स्रिंग कंट, बोरासू, बाली, लम्खगा, या नलगन यह हिमाचर प्रदेश से लगने वाले दर्ली यहाँ पर हैं अगला प्रस्न है निम्न लिखित में से कौन सा दर्रा उतरकासी में इस्तित नहीं है यहाँ पर एक दर्रा ऐसा है जो उतरकासी का नहीं है तो अन्य दर्रों की बात करें तो लम्खगा दर्रा उतरकासी में है, सही आंसर है ये हिमाचल प्रदेश से सीमा बनाता है या इस से हिमाचल प्रदेश पहुंचा जा सकता है मुलिंगला ये चीन तिबत जाने का रास्ता यहां से सौपता है उतरकासी में कोई दर्रा ये कोई जो दर्रा है ये कोई दर्रा चमोली का एक प्रसिद्ध दर्रा है में इस्तित है लम्खगा मुलिंगला कालिंदी खाल दर्रा ये तिनों के दिनों तरकासी में स्थित है अगला प्रस्न है निम्दरिखित मेंसे कौन सा दर्रा दार्मा एवं ब्यास गाटी को जोडता है तो इन दोनों गाटियों को जो दर्रा जोडता है वो है सिनला दर्रा सिनला दर्रा पित्वरागड में इस्तित है और ये दार्मा और ब्यास गाटी को जोडता है सेला दर्रा की बात करें तो सेला दर्रा पिथोरागण में इस्तित है जडी दर्रा भी पिथोरागण में इस्तित है और बोरासू उत्तरकासी में इस्तित है सिनला वो दर्रा है जो दार्मा और व्यास काटी को जोड़ता है तो ये प्रस्ते हमारे दर्रों से संबंदित धन्यवाद दोस्तों